Hello everyone and welcome to the law channel of Adda247। कैसे हैं आप सब लोग? और आज मैं आपका उस परेशानी का खात्मा करने आया हूं जिसके लिए आप बहुत परेशान हो CUET UG के पेपर को लेके। तो CUET की यूजी के पेपर से अगर आप लोग करना चाहते हो लॉ, तो ऐसे मेरे पास बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर इसमें हम डोमेन क्या भरें, अगर मुझे BA.LLB का कोर्स करना है या BBA.LLB course करना है CUET UG के थ्रू, तो मैं कौन-कौन से डोमेन्स भरूं। तो बच्चे आज ये वीडियोस देख लो, फटाफट से पता चल जाएगा कि कौन-कौन से आपको डोमेन्स यहाँ पर करने हैं। तो पहली चीज जो आपको यहाँ पर समझनी है कि जो सीयूईटी का जो पेपर होता है आपका, उस CUET UG के थ्रू आप ये दो कोर्सेज कर सकते हो। एक होता है BA.LLB और एक होता है BBA.LLB। और नीडलेस टू से इसकी दो सबसे अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं, BHU that is Banaras Hindu University and University of Allahabad. University of Allahabad, ये आपकी दो इसकी सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटीज आती हैं जो आप CUET UG के थ्रू इसमें एडमिशन ले सकते हो। अब यहां पर अगर आप सबसे मेजर चीज देखते हो कि आपको प्रॉब्लम ये हो रही है कि मुझे डोमेन सब्जेक्ट्स क्या भरने चाहिए, क्योंकि आपके पास ये क्वेश्चन आता है क्या मुझे जीटी भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, क्या मुझे डोमेन्स में क्या सब्जेक्ट्स लेने चाहिए, ये तो समझ नहीं आ रहा है। तो उस चीज़ के लिए ही यहाँ पर हम देखते हैं कि आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस निकल के आते हैं। तो अगर आप यहाँ पर सीयूईटी की साइट पे जाएंगे, that is C U E T U G dot N T A online dot I N universities पे, तो आपको ये दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, अब इन सारी यूनिवर्सिटीज़ में अगर हम एक एक करके चलते हैं तो सबसे पहले आपके सामने मैं यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी दिखा रहा हूँ वो है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। अब इस बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में अगर आप यहाँ देखते हैं तो BA.LLB के लिए एलिजिबिलिटी आती है आपके पास, एक लैंग्वेज लेना है आपको इंग्लिश, तो this is compulsory कि आपको यहाँ पर इंग्लिश ही लेना पड़ेगा, you can not take this thing. ठीक है, तो आपके पास जो चॉइस है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में हिंदी और इंग्लिश में से है। तो आप इन दोनों में से अगर मैं यहाँ पर आपको लिख के दिखा दूं तो आपके पास जो लैंग्वेज आती है यहाँ पे ये, ठीक है, तो जो आपके पास ये लैंग्वेज आ जाती है यहाँ पे, ये लैंग्वेज आपके पास है इंग्लिश और हिंदी में से कोई सी भी एक। ठीक है, डोमेन आपको लेना है कौन सा, लीगल स्टडीज। डोमेन आपको लेना है लीगल स्टडीज और उसके साथ लेना है आपको जनरल टेस्ट। क्या लेना है आपको, जनरल टेस्ट। ये आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है फॉर BHU। किसके लिए है ये? This is for BHU। तो BHU में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको लैंग्वेज में से इंग्लिश और हिंदी में से एक, डोमेन में लीगल स्टडीज और जनरल टेस्ट का कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा। ठीक है जी, अब आते हैं इसके बाद अगली यूनिवर्सिटी जो कि है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी। और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में अगर आप जाते हैं तो टुवर्ड्स the end आपको इसमें दिखता है BA.LLB। तो आइए हम यहाँ पर देखते हैं कि BA.LLB में आपको क्या-क्या वो मिलेगा। तो फटाफट से हम नीचे की तरफ आ जाते हैं और देखते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद। तो ये रहा आपके पास यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद की अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पर आपको लेना है अगेन लैंग्वेज में, लैंग्वेज में आपको इंग्लिश और हिंदी में फिर से चॉइस है। उसके बाद डोमेन में आपको लेना है लीगल स्टडीज और यहाँ पर भी आपके पास जनरल टेस्ट, यहाँ पे भी आपके पास जनरल टेस्ट इज मैंडेटरी। तो ये आपका बन जाता है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो आपको भरना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? भरना पड़ेगा। प्लीज अंडरस्टैंड कि यहाँ पर आपके सामने क्या है, passed an exam of 10+2 or 11+1 course schooling by academic council recognized and who have scored 45% से ज्यादा, 42% OBC and 40% SC ST के लिए, ठीक है। तो ये अब इसमें बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन ये भी आता है कि सर अगर हमने लीगल ट्वेल्थ में नहीं पढ़ी तो हम भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ और मुझे लॉ में जाना है तो मैं लीगल स्टडीज दे सकता हूँ, मैं कॉमर्स का हूँ तो दे सकता हूँ, मैं ह्यूमैनिटीज का हूँ तो भी दे सकता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पर यहाँ कर सकते हैं। अब इसके बाद तीसरी आपके लिए जो यहाँ पर यूनिवर्सिटी आ जाती है वो आ जाती है देवी अहिल्या विश्वविद्यालय, जो कि इंदौर में है, डीएवी इंदौर। और इसमें अगर आप एलएलबी के लिए देखते हैं तो यहाँ आपके पास एलएलबी के लिए जो क्राइटेरिया है वो है लैंग्वेज में, लैंग्वेज में आपके पास इनको सिर्फ इंग्लिश चाहिए, प्लस उसके साथ इनको जनरल टेस्ट चाहिए, प्लस उनको यहाँ पे जनरल टेस्ट चाहिए। This is for DAV Indore, which is again is considered to be good one, ठीक है, अपार्ट फ्रॉम दीज। तो यहाँ पर आपको सिर्फ चाहिए लैंग्वेज और जनरल टेस्ट, लेकिन यहाँ पर आपके 10+2 में 50% से ज्यादा होने चाहिए। 50% से ज्यादा मार्क्स अगर आपके हैं तो आप ये BA.LLB ऑनर्स का जो कोर्स है 5 साल का इंटीग्रेटेड, ये कर सकते हो by giving language plus general test. इसके बाद एक और यूनिवर्सिटी निकल के आती है जो कि है गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, जहां पर आपको, आ, दिल्ली में है ये गुरु गोबिंद सिंह, जो better known as IP university. अब आईपी यूनिवर्सिटी आपको दो प्रोग्राम्स देता है, एक देता है BA.LLB और दूसरा आपको देता है BBA.LLB, ठीक है। BA.LLB के लिए आपको चाहिए इंग्लिश, ठीक है, यहां पर भी लैंग्वेज में चॉइस नहीं है, इंग्लिश है, लीगल स्टडीज है, लीगल स्टडीज है और जनरल टेस्ट है। और वैसे ही BBA.LLB के लिए भी सेम क्राइटेरिया है, इंग्लिश चाहिए, लीगल स्टडीज चाहिए और जीटी। तो अगर आपने लीगल स्टडीज अपनी क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा है, उसके बावजूद भी आप इसको domain subject में भरकर अपनी पढ़ाई कर सकते हो और अपने लिए BA.LLB के लिए ऑप्शन चूज कर सकते हो अंडर CUET UG।
ठीक है जी, यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब एक जो मिलियन डॉलर क्वेश्चन यहाँ पर निकल के आता है वो क्या है कि सर मैं सिर्फ लीगल स्टडीज ही भरूं डोमेन में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताऊंगा, यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताऊंगा कि आपने BA.LLB करने का सोच लिया कि भैया मुझे BA.LLB करना है या फिर मुझे BBA.LLB करना है, ये मैंने सोच लिया ऑलरेडी, लेकिन मुझे अपना एक बैकअप ऑप्शन भी रखना है, ठीक है, कि अगर मेरा इनमें कोर्सेज में नहीं होता है तो मैं CUET UG के थ्रू और कोर्सेज में भी जाना चाहता हूं। तो उसमें अगर आप साइंस स्टूडेंट हैं, अगर आप कॉमर्स स्टूडेंट हैं और अगर आप ह्यूमैनिटी स्टूडेंट्स हैं, कौन है आप, एक ह्यूमैनिटी स्टूडेंट हैं, तो आप क्या करिए, आप लीजिए एक लैंग्वेज जिसमें प्रेफरेबली अगर आप इंग्लिश लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा क्योंकि सब जगह ये चल जाएगी। इसके साथ आप अपने डोमेन लीजिए, डोमेन में एक लीगल स्टडीज जरूर रख लीजिए और इसके साथ तीन सब्जेक्ट और रख लीजिए जो आपने अपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े थे। जैसे भाई अगर मैं साइंस का हूं तो मैंने पीसीएम ले लिया, ठीक है, साइंस में ही मैं मेडिकल वाला हूं तो मैंने पीसीबी ले लिया, कॉमर्स का हूं तो मैंने अकाउंट्स, बिजनेस स्टडीज, इकोनॉमिक्स ले लिया, या फिर अकाउंट्स, बिजनेस स्टडीज और मैथ ले लिया, ठीक है। मैं ह्यूमैनिटीज का हूं तो मैंने history, geography plus political science ले लिया, <clears throat> प्लस पॉलिटिकल साइंस ले लिया। ऐसे कॉम्बिनेशंस आप ले सकते हैं, ठीक है, ऐसे कॉम्बिनेशन आप ले सकते हैं, ठीक है। और प्लस इसके साथ आपने ले लिया जनरल टेस्ट। अब ये कॉम्बिनेशन लेने के बाद, ये कॉम्बिनेशन लेने के बाद आप मेजर सारे जो सब्जेक्ट्स हैं या जो स्ट्रीम्स हैं उनके लिए कहीं ना कहीं आप एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है, वहां पर आप एलिजिबल हो जाओगे, राइट। बस आपको यहाँ पर चीजें देखनी पड़ेंगी कि अगर आप लॉ के साथ जैसे बीबीए करना चाहते हो तो कहीं जगह पे उनको मैथमेटिक्स कंपलसरी होती है, तो आपको लीगल और मैथमेटिक्स लेना पड़ेगा। जैसे Shaheed Sukhdev college of business studies में अगर आपको जाना है <coughs> तो वहां पे मैथमेटिक्स उनको चाहिए होता है, तो आपको लॉ भी करना है, लेकिन आपका एक और ऑप्शन है कि मुझे बीबीए भी करना है शहीद सुखदेव से, तो आप लीगल प्लस मैथमेटिक्स तो लोगे ही, उसके साथ आपने अकाउंट्स और बीएसटी ले लिया, आपने मैथ के साथ फिजिक्स और केमिस्ट्री ले लिया, ऐसे करके ले सकते हो, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। तो ये है आपके सामने जो डोमेन्स, आपका जो स्ट्रक्चर है जो आपको लेना चाहिए for BA.LLB for different universities under CUET UG। अब जब ये सारी चीजें हो जाती है ना, तो उसके बाद एक चीज निकल के आती है, वो क्या होती है कि भाई अगर मुझे प्रिपरेशन करनी है तो मैं कहाँ से करूँ, तो उसके लिए आपको जाना है Adda247 की साइट पे। यहाँ पे जाइए, आपको दिखेगा ऑल कोर्सेज, यहाँ पे जाइए, <clears throat> यूजी एंड पीजी पे जाइए, लॉ एंट्रेंसेस पे आपको दिखेगा CUET UG LLB। उसके लिए आपके पास है हमारा उन्नति 2.0 बैच, ठीक है। आप इसे जाइए, इस पे क्लिक करिए, इस पे व्यू ऑफर्स पे जाइए। यहाँ पे जाके अगर आपने कोड लगाया Y713 और इसको अप्लाई कर दिया तो आपको मिलेगा ये पाँच हज़ार साठ रुपये में, फाइव थाउजेंड सिक्सटी रुपीज़ में आपको CUET UG की पूरी तैयारी हम लोग यहाँ पे करवा रहे हैं by using this code Y713। तो आपको सिर्फ ये कोड लगाना है और मेरे साथ जुड़ जाना है। प्लस CUET UG के बारे में कोई भी आपको जानकारी चाहिए हो तो आप मुझे डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल करिए। I will definitely love to help you for CUET UG। और बच्चों, आप लोगों का ट्वेल्थ का पेपर बस अब कुछ लोगों का ख़त्म हो चुका है, कुछ लोगों का ख़त्म होने वाला है। बहुत एंजाइटी और प्रेशर होता है कि फॉर्म सही भरें, वहाँ कोई दिक्कत है, बैच को अगर लेने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप डायरेक्टली मुझे करिए, मैं आपको गाइड और मेंटोर करूँगा। बाकी आपको कोई किसी की सुनने की कुछ ज़रूरत नहीं है। आपको अगर कोई ये बोलता है कि मैं फ़ोन नहीं उठाऊंगा, बात नहीं हो पाएगी, कुछ ऐसा नहीं है। I will be there for you always, so you have to just remember this and this. इस पे जाके अगर आप ये हमारी ऐप को डाउनलोड कर लो फटाफट से, जहाँ से आपको मिल जाएगा वन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट। यहाँ पे आपको मिलता है लाइव क्लासेस रिकॉर्डेड, हर दिन क्विजेज होते हैं आपके जो आपको बहुत हेल्प करते हैं और आपको देते हैं भरपूर प्रैक्टिस। तो आइए जुड़िए मेरे साथ इस जर्नी में CUET UG की, और आइए करते हैं अपने सपने को पूरा एक अच्छी ड्रीम यूनिवर्सिटी में जाने का। All the best, take care.